हाय एवरीवन, स्वागत है आपका R S creation study channel में। तो आज हम लोग एक कैनेडियन नॉवल को डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है the english patient. और इसके जो राइटर हैं वो है Michael Ondaatje और इसको जो है पब्लिश करवाया गया था 1992 में। तो ये जो कहानी है इसमें जो है चार लोगों की कहानी है और वर्ल्ड वॉर टू के दौरान ये जो चार लोग हैं ये इत्तेफाक से एक इटालियन मोनेस्ट्री विला सेन में इकट्ठा हो जाते हैं। इस इमारत को बॉम्ब से डैमेज कर दिया गया है। ये पहले जो था एक आर्मी हॉस्पिटल था, अब इसे जो है खाली कर दिया गया है। तो ये क्या होता है कि ये जो ये जो यहाँ पर ये जो चार लोग हैं इनकी जो नॉवल में कहानी है वो फ्लैशबैक में जाती रहती है, मतलब प्रेजेंट और पास्ट, प्रेजेंट और पास्ट में आती जाती रहती है। और ये जो कहानी है ये वर्ल्ड वॉर टू के टाइम की कहानी है। इसकी सेटिंग जो है वर्ल्ड वॉर टू के टाइम की है। और वर्ल्ड वॉर टू का असर जो है इन इस नॉवल के कैरेक्टर्स के ऊपर काफ़ी देखने को मिलता है हम लोगों को। तो वर्ल्ड वॉर टू में हम सब जानते हैं कि एक तरफ एलाइड पावर थी और एक तरफ एक्सिस पावर थी। तो एलाइड पावर में यूएस, यूके, चाइना, फ्रांस वगैरह कंट्रीज़ थी और एक्सिस पावर में हम सब जानते हैं जर्मनी से हिटलर, ठीक है। तो जर्मनी, इटली और जापान ये ये जो थी एक्सिस पावर थी। तो अगर मैं एलाइड पावर और एक्सिस पावर बोलूँगी इस नॉवल में तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो इन चार लोगों में एक जला हुआ इंसान है जो कि मेन प्रोटैगनिस्ट है इस स्टोरी का, जिस जो है english patient. तो ये जो जला हुआ इंसान है ये इसकी देखभाल जो है एक नर्स होती है, है ना, वो पूरी तरह से इसकी देखभाल कर रही होती है। और ये जो english patient है इसको पहचानना मुश्किल हो रहा है, इस ये पहचान में नहीं आ रहा है, ये काफ़ी जल चुका है। तो इसी को जो है english patient कहा गया है नॉवल में। तो ये जो english patient है इसे कुछ भी याद नहीं है, पूरी तरह से अपने मतलब होश खो चुका है। लोग इसकी आवाज़ और एक्सेंट के आधार पर इसको जो है इंग्लिश मैन कहते हैं और ये जो है लोगों की बात को मान लेता है क्योंकि इसको कुछ भी याद नहीं रहा होता। असल में ये जो english patient है ये एक जो है हंगरी में रहने वाला व्यक्ति है। english patient है ये एक डेजर्ट डेजर्ट एक्सप्लोरर है, यानी कि ये रे, रेगिस्तान में खोजबीन का काम करता है, उसका एक्सपर्ट है। और ये एक ब्रिटिश कार्टोग्राफी ग्रुप होता है जिसका ये मेंबर होता है, मतलब ये नक्शे बनाने का काम करता है। तो इसके साथ ही यहाँ पर इस हॉस्पिटल में एक 20 साल की लड़की भी होती है जिसका नाम होता है हैना। और ये जो हैना है ये एक नर्स है और इसकी पूरी तरह से देखभाल करती है इस english patient की, इसके साथ बहुत अच्छे से पेश आती है और इसकी जो है बहुत अच्छे से केयर करती है। तो हैना जो है एक कैनेडियन ऑफिसर से प्यार करती है, ये जो हैना होती है, लेकिन वो जो है मर गया होता है वॉर में। तो जिसके कारण इस हैना को लगता है कि इसकी किस्मत ही ख़राब है, जिसके साथ भी रहेगी वो मारा जाएगा और ये जो है खुद को मतलब एक मनहूस टाइप समझती है। तो हैना के जो है फादर की भी डेथ हो चुकी है और ये जो हैना का फादर है, जब इसको ये खबर मिलती है कि इसके फादर की डेथ हो चुकी है तो ये पूरी तरह से टूट जाती है। उसके फादर की डेथ भी जो है जलने से होती है और मरते टाइम ही अपने फादर के पास नहीं होती है।
और अपने फादर की ये देखभाल नहीं कर सकी मतलब उस टाइम जब इसका, उसका लास्ट टाइम था। तो इस the english patient की ये देखभाल करके अपने आप को सुकून पाने की कोशिश करती है और उसके घाव के ऊपर मरहम लगाती है, इसे बुक पढ़ के सुनाती है क्योंकि ये खुद बुक नहीं पढ़ सकता। हैना को रीडिंग का काफ़ी शौक है। उस विला में एक लाइब्रेरी भी है और जहाँ से हैना बहुत सारी बुक्स पढ़ती है और उसको सुनाती है। तो हैना के फादर का एक दोस्त होता है, इटालियन व्यक्ति, जिसका नाम होता है डेविड कैरवेजियो। ये जो कैरवेजियो है ये ब्रिटिश इंटेलिजेंस सर्विस में है 1930 से। उसे पता चलता है कि हैना जो है उस विला में है और एक the english patient के साथ है। तो वो, वो ये जो कैरवेजियो है ये वहाँ पर आ जाता है और हैना के पास आता है। ये जो कैरवेजियो है ये एक जासूस होता है, एक चोर होता है, मतलब एक प्रोफेशनल जासूस और चोर होता है जो कि एलाइड पावर होती है ना अमेरिका वगैरह, उनको जो है एक्सिस पावर के कंट्री से डॉक्यूमेंट चुराने के लिए प्रोफेशनल थीफ्स की ज़रूरत होती थी, तो ये वही काम करता है, प्रोफेशनल चोर होता है। तो ये जो कैरवेजियो होता है इसके हाथों में जो है बैंडेज लगी होती है और इसको जो है नॉवल में भी the man with bandage hand के नाम से इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। तो इटली में दुश्मनों ने इसको जो है पकड़ लिया था और पूछताछ के दौरान ये जो कैरवेजियो है इसको बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया था उन लोगों ने। इसी कारण से ये जो है अपना मेंटल बैलेंस जो है खो बैठा है और इसका मेंटल स्टेट थोड़ी ठीक नहीं है और चोरी की सारी तरकीबें भी भूल चुका होता है। और कई बार ये जो है हैना के लिए अपने रोमांटिक ख्याल भी शो करता है, हैना के लिए अपना लव भी शो करता है। और ये जो कैरवेजियो होता है इसके जंग के दौरान जो इसके जो है दोनों हाथों के अंगूठे काट दिए होते हैं, तभी इसके हाथों के ऊपर बैंडेज बंधी होती है जब ये जंग में होता है। तो इस दर्दनाक हादसे के बाद इसको जो है फिजिकली और साइकोलॉजी बहुत दोनों तरह से बहुत ठेस पहुँची होती है, बहुत गहरे घाव लगे होते हैं जो धीरे धीरे भर रहे होते हैं। तो ये जो कैरवेजियो और एलमेसी है the english patient, ये दोनों जो है बहुत अच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं बहुत ही जल्दी। और ये जो है एक नशीली दवा लेते हैं, मॉर्फिन नाम की एक नशीली दवा लेते हैं, क्योंकि इनको काफ़ी पेन और स्ट्रेस होता है। तो एलमेसी तो इवन रातों में सो भी नहीं पाता है जो the english patient होता है। और ये जो हैना है ना, ये जो है पियानो बजा रही होती है, तो उसकी आवाज़ सुनकर वहाँ पर दो ब्रिटिश सोल्जर वहाँ पर आ जाते हैं और उसे कहते हैं कि इसे बंद करो वरना जो जर्मन सोल्जर है वो उनके ऊपर अटैक कर देंगे। तो इसमें से जो एक सोल्जर है वो होता है किप सिंह। इसको जो है इसका पूरा नाम कृपाल सिंह है, लेकिन इसको जो है किप बोलते हैं। तो ये जो किप होता है ये एक इंडियन सिख सोल्जर होता है जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से सोल्जर होता है। तब जो थे ब्रिटिश, जो इंडिया थी वो ब्रिटिश की कॉलोनी थी, तो यहाँ पर भी मतलब यहाँ से भी सिख सोल्जर उनकी फोर्स में भर्ती होते थे। तो ये जो सिख सोल्जर होता है ये बारूदी सुरंगें और बॉम्ब डिफ्यूज़ करने में माहिर होता है। और किप जो है उसी विला में रुकने का फैसला करता है ताकि वो जो है वहाँ पर, क्योंकि उस विला के आसपास बहुत सारे बॉम्ब और जो माइंस होते हैं वो बिछे हुए होते हैं, ताकि वो उनको डिफ्यूज़ कर सके और वहाँ पर जो हथियार होते हैं उनको साफ़ कर सके।
तो किप और ये जो इंग्लिश पेशेंट है, इन दोनों के बीच में भी काफ़ी अच्छी दोस्ती हो जाती है। किप और ये काफ़ी अच्छे दोस्त बन जाते हैं। तो एक दिन क्या होता है, ये जो डेविड कैरवेजियो है, ये इंग्लिश पेशेंट को जो है मॉर्फिन दे देता है, थोड़ी ज़्यादा ही मॉर्फिन दे देता है। और ये जो इंग्लिश पेशेंट होता है, मॉर्फिन के नशे में ये जो है अपनी पास्ट की सारी बातें बताने लग जाता है, शुरू कर देता है कि वो जो है एक इंग्लिश वुमन कैथरीन से वो जो है प्यार करता था और वो जो थी शादीशुदा थी। और ये जो कैथरीन होती है, ये अपने हस्बैंड के साथ, उसी जॉफरी के साथ, ये जो इंग्लिश पेशेंट है इसकी टीम में होती है, जो कि डेजर्ट एक्सप्लोरेशन का काम करते हैं। मतलब ये लोग इकट्ठे काम करते हैं सबके सब एक ही टीम में। और इनकी टीम में जो है, इनकी टीम को जो है रेगिस्तान में एक जरजुरा नाम का एक बगीचा ढूँढने में लगी होती है इनकी टीम। और जॉफरी जो है असल में ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से एक सीक्रेट सीक्रेट मिशन के ऊपर था, लेकिन ये जो है मतलब इन लोगों के साथ झूठ बोलता है। ये जो जॉफरी होता है ये एक्चुअली में अफ्रीका के डेजर्ट का जो है मैप बना रहा होता है ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए, जो कि इसको ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सीक्रेटली काम दिया होता है। इस एक्सप्लोरेशन ग्रुप में शामिल होने की इसकी एक चाल होती है, ये जो है एक चाल होती है इसकी। तो कैथरीन जब बुक पढ़ती है, एक बुक पढ़ती है, तो ये जो इंग्लिश पेशेंट होता है इस कैथरीन की आवाज़ के ऊपर जो है फ़िदा हो जाता है और इसको जो है कैथरीन से जो है प्यार हो जाता है और इन दोनों के बीच में एक सीरियस अफेयर चल पड़ता है। लेकिन जल्द ही कैथरीन जो है इस अफेयर को ख़त्म कर देती है और ये नहीं चाहती कि जॉफरी को पता चले, क्योंकि इसको पता होता है जो जॉफरी है ये पागल किस्म का इंसान है और ये जो है पागल हो जाएगा अगर इसको सच पता चलेगा। तो आखिरकार ये जो जॉफरी होता है इसको कैथरीन और इंग्लिश पेशेंट के अफेयर के बारे में पता चल ही जाता है और ये जेलसी में एक प्लान बनाता है। ये उन दोनों को जो है प्लेन क्रैश में मारने का प्लान बनाता है और प्लेन जो है क्रैश भी हो जाता है। लेकिन सबसे पहले जो है इस जॉफरी की ही मौत हो जाती है। जॉफरी सबसे पहले मरता है और कैथरीन को जो है काफ़ी घाव आते हैं, काफ़ी चोटें आती हैं, बहुत ज़्यादा घायल हो जाती है और ये जो इंग्लिश पेशेंट होता है ये बच जाता है। तो ये जो ये जो इंग्लिश पेशेंट है ये कैथरी ये जो कैथरीन होती है इसको जो है लिबिया के डेजर्ट में एक गुफा में ले जाता है और उसे वहाँ पर छोड़ देता है, छोड़ के चला जाता है हेल्प के लिए, ब्रिटिशर सोल्जर के पास हेल्प माँगता है। लेकिन ये लोग इसको, ये जो इंग्लिश पेशेंट होता है इसको अरेस्ट कर लेते हैं और इसकी जो प्रॉब्लम होता है उसको नहीं समझते हैं। तो अब ये जो इंग्लिश पेशेंट होता है इसको लौटने में काफ़ी देर हो जाती है और तब तक जो है कैथरीन की डेथ हो जाती है। तो वापस आके ये जो है कैथरीन की बॉडी के साथ सेक्स करता है और उसको जो है एक प्लेन में जो है जो क्रैश हुआ हुआ प्लेन होता है उसको जो है इंग्लिश पेशेंट ये इंग्लिश पेशेंट उसको तैयार करता है, किसी तरह से ठीक करता है और इसमें ये जो पैराशूट में लिपटी हुई कैथरीन होती है उसको लेके उड़ाने की कोशिश करता है, लेकिन जो ऑयल है वो प्लेन में लीक हो चुका होता है और प्लेन में जो है आग लग जाती है। और ये जो इंग्लिश पेशेंट है वो ये किसी तरह से पैरासूट की हेल्प से वहाँ से जो है उस प्लेन से निकल जाता है। और अब जो है ये अरब की एक घुमक्कड़ ट्राइब होती है, उनके लोगों के पास पहुँच जाता है।
तो ये जो लोग होते हैं इस ट्राइब की, ये उसकी देखभाल करते हैं और पूरी तरह से, क्योंकि ये जल चुका होता है, ये जो इंग्लिश पेशेंट होता है, तो ये लोग इसका ट्रीटमेंट करते हैं। तो ये जो स्टोरी है ये इंग्लिश पेशेंट इन लोगों को नशे में सुनाता है, ये जो बाकी के तीन लोग होते हैं यहाँ पर। तो ये जो स्टोरी सुनाने के बाद ये लोग काफ़ी इसकी स्टोरी से सुन के आ, मतलब सबके सब थोड़े सैड हो जाते हैं और काफ़ी इससे सहानुभूति होती है इनको। अब दूसरी तरफ ये जो किप होता है, ये जो किप और हैना होते हैं, ये दोनों एक दूसरे को जो है लाइक करने लग जाते हैं। इन दोनों को एक दूसरे के साथ अट्रैक्शन हो जाती है और दोनों जो है गार्डन में टहल रहे होते हैं। ये जो किप होता है ये जो है ब्रिटिश कमांडर लॉर्ड सफोक के अंडर काम करता था और ये जो किप होता है ये इसकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता है, ये जो सफोक होता है। और ये जो है ये भी जो है बॉम्ब को डिफ्यूज़ करने का ही काम करता है, ये जो इसका बॉस होता था और ये इसकी काफ़ी रिस्पेक्ट करता था। तो एक दिन बॉम्ब किसी बॉम्ब को डिफ्यूज़ करते करते ही ये जो सफोक है इसकी डेथ हो जाती है और इसकी डेथ से जो है किप को बहुत बड़ा धक्का लगता है, किप जो है पूरी तरह से टूट जाता है और धीरे धीरे हैना और किप जो है काफ़ी क्लोज आने लग जाते हैं। तभी एक दिन क्या होता है, ये जो किप होता है सिख सोल्जर, ये जो है रेडियो के ऊपर जो है न्यूज़ सुनता है कि अमेरिका ने जो है जापान के ऊपर जो है जापान के हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर जो है एटम बॉम्ब गिरा दिया है। और इस तबाही से जो है ये जो किप होता है इसके दिल में जो है अंग्रेज़ों के प्रति बहुत ज़्यादा नफरत हो जाती है, क्योंकि ये इसका मानना होता है कि ये जो अंग्रेज़ हैं इन्होंने हमारे जो एशियन भाई हैं, एशियन लोग हैं, तो उनको मारा है। और ये जो है गुस्से में जो है इस इंग्लिश पेशेंट के पास जाता है और इसको जो है भला बुरा सुनाता है और इसको जो है जान से मारने की धमकी देता है। तो ये जो इंग्लिश पेशेंट होता है ये कहता है कि मुझे मार दो, मैं वैसे भी दुखी हूँ अपनी लाइफ से, लेकिन किप ऐसा नहीं करता। ये जो किप होता है ये जो है वहाँ से उस जगह को छोड़ करके इंडिया वापस आ जाता है। और क्योंकि किप जो है एक डॉक्टर बनना चाहता था लेकिन वो बन नहीं पाता है, वर्ल्ड वॉर के कारण उसको जो है सेना में भर्ती होना पड़ता है। लेकिन इंडिया में वापस जाके ये जो किप है ये अपना ड्रीम पूरा करता है और एक डॉक्टर बनता है और शादी कर लेता है। और ये जो हैना है ये किप को जो है सालों के बाद भी लेटर लिखती रहती है, लेकिन ये जो किप होता है ये उसके लेटर का कोई जवाब नहीं देता। तो ये जो नॉवल है इसमें जो मेन थीम है ये है डेथ और सेंशुअलिटी बताई गई है। और यहाँ पर जो भी देखो, जिसकी भी देखो डेथ हो रही होती है, ये जो नर्स होती है इसने पता नहीं कितनी डेथें देख ली होती है, कितने लोगों को अपनी आंखों के सामने मरते हुए देख लिया होता है। तो यहाँ पर जो है काफ़ी डेथ हो रही है। तो यहाँ पर इस नॉवल की समरी का एंड होता है। आई होप आपको ये नॉवल अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.